हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए मास में कोई भी सुब कारे नहीं किये जाती इस मास में दान पुन्न करने से विशेश फल की प्राप्ति होती है 16 दिसंबर से सुरू होने वाले इस खर मास में आप पूरे महीने दान पुन्न जरूर करें किस तृथी को कौण सी चीज दान करना सुब रहेगा आईये इसके बारे में हम जान लेते हैं दोस्तों पर्थमा, पर्थमा के दिन घी से भरा चांदी का पातर आप दान करें आपको मन की शांती मिलेगी तृत्या के दिन कांशे के पात्र में रख कर सोना दान करें, कभी धन धानने की कमी नहीं होगी तृत्या के दिन चना दान करने से सुख की प्राप्ती होती है चतुर्ती वाले दिन चतुर्ती को खारक का दान करने से लाब होता है पंचमी, पंचमी को गुण का दान करने से मान सम्मान में वृद्धी होती है सश्टी, सश्टी को औसधी का दान देने से विकार दूर होती है सप्तमी, सप्तमी को लाल चंदन के दान से बल और बुद्धी बढ़ती है अश्टमी, अश्टमी को रक्त चंदन दान करने से प्राकर्म बढ़ता है नौमी के दिन केसर का दान करें, भाग्यद होगा दश्मी के दिन कस्तूरी का दान करें, मनु कामनाओं की आपकी पूर्ती होगी एका दशी को गोरोचन के दान से बुद्धी बढ़ती है द्वादशी को शंक का दान करने से धन में व्रिद्धी होती है और तर्योदशी को घंटी का दान करने से पारिवारिक सुख प्राप्त होता है चतुरदर्शी के दिन मौती दान करने से मनोविकार दूर होती है अमावश्या के दिन आटा दान करें प्रकार की परिशानियों से मुक्ति मिलेगी पूर्णिमा को रत्न दान करने से अपार धन की प्राप्ति होती है तो दोस्तों आप इन खर मास में इन तितियों के अनुसार यानि इन दिन के अनुसार आप ये दान जरूर करें और यह दान आप अपने श्रद्ध के अनुसार कर सकते हैं तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी यदि आज की वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसको अधिक सदिक लाइक और शेयर करना ना भूले और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धान्यवाद